important topic is acid waste balance and imbalance तो आज का जो हमारे important topic रहने वाला है that is acid waste balance and imbalance तो इससे यह आपका जो है OBG subject आपका नर्सिंग में रहता है OBG subject जो रहता है उनसे related हमने important MCQs को cover कर रखा है और यह अब जो हम यह जो हम लोगा पढ़ने वाले हैं यह आपके fundamental of nursing जो सब्सक्राइब पढ़ते हैं nursing में तो इस सब्सक्राइब से लिएगा यह topic है और यह जो वही topics लिए जा रहे हैं जो most important topic है for your point of view और एक्साइम के point of view से देखा जाए तो बहुत ही ज्यादा जो important topic है सिर्फ उनको उन topics को लेकर MCQs को cover कर आया जा रहा है तो इसका topic है acid-base balance and imbalance फर्सक्राइब यह आपर देखते हैं that is during abg analysis blood is collected from abg analysis क्या होता है first of all आपको पता होना चाहिए abg analysis abg analysis to hote are blood gas analysis blood is collected from abg analysis के लिए blood जो है बुकलक किया जाता है कहां से artery से या बेन से या capillary से या नी साइट से तो best वेस्ट जो हो रहता है abg analysis के लिए अगर उसको abg analysis करना है तो जो best रहता है blood का collection तो वो रहता है artery so artery से जो है abg analysis के लिए artery से blood को collect किया जाता है तो option number जो ए है हमारा collect रहेगा and next question यहाँ पर हम देखेंगे next question here you can see in abg analysis abg analysis में which parameter are assessed to abg analysis आने की area blood gas में कौन से parameters को assist किया जाता है Teh sodium bicarbonate that ।ो sodium bicarbonate carbon dioxide koy आपको पता होना अच्छे कि अच्छे से देख सकते हैं आपको लिंक देदेंगे वहां से आप जो है क्लिक करके डारेक्टी देख सकते हैं एवी जी अनलेसिस बीच प्रामेटर आरटासीस्ट तो बीच पैरामेटर आरडासीस्ट तो बीच पैरामेटर आरटा से जैता है help को हम पियाज तो यह रहता है यह रहता है एवीजी अनलेसिस के परामेटर शिब्टेस यहां पर हम देखेंगे एवीजी अनलेसिस रिपोर्ट इंक्लूड बाइकृरबॉनेट ऑक्षीजन-पार्शीन-क्षीम-द्या-डाइक्साइड-पियज इलक्तो-लाइट- लाइक- तो यह स पार्षिल औक्सीजन पार्षिल टाइक्साइब और फोसे अगर प्रियेच कम है तो उसे क्या कहेंगे तो व्यादे दिखेए के मैं से ज्यादा उता थिरे डीकल्फ कहते हैं यह सीच्छ में रखने है पीएजेल wished होता है वो पेज़़ गर सबंसे कम हैं विच ऐस एक अब अब फ्र फोन प्रॉमज आपेज अब आन विच्टेस लेका नाएज एन पायं पार टीए पीच अगर सभन पाइंत भी च गितना है इसमें एक एवी पी एच जो है 7.20, 7.20 है पी एच लेवल और पार्शियल कारवन डायकसाइड जो है 35 mmHg है इस वरी जिछ करती है तो वह सजेस्ट करती है मैं फायनिंग्स थो होग सिंसक्क्रावरय थैर। वह सजेस्ट कहती हैं metabolic acidosis metabolic acidosis को यह सजेस्ट करता है metabolic acidosis को सजेस्ट करता है सब्सक्राइब नेक्स यहां पर आप देखेंगे decrease in the pH of the blood ब्लड का पीएज है blood in decrease in the pH of the blood blood का पीएज टेक्रीज है less than 7.35 अगर ब्लड का पीएज जो है वह 7.35 से अगर कम होता है 7.35 से अगर कम है तो वह condition मानी जाती है this condition मानी जाती है as a result of retention of acid or the decreasing of bicarbonate level in blood plasma जो की नॉर्मल जो रहता है bicarbonate का वो रहता है 22 to 27 million per liter यहां पर जो हमारा bicarbonate का level दे रखा है आप देखेंगे bicarbonate का level जो दे रखा है bicarbonate का level वो दे रखा है 20 million per liter और यहां पर जो नॉर्मल बाइकार्बोनेट का level जो होता है नॉर्मल क्या होता है नॉर्मल होता है 22-27 million per liter होता है तो जिसे क्या कहेंगे तो question के according काल मैटाबॉलिक एस्टोसिस वेस्ट बाइकार्बोन डेफिसिट तो next question here you can see based of the following arterial blood gas कांसा जो है इसमें arterial blood gas जो है arterial blood gas value जो है consists with metabolic acidosis तो इन में से कौन से arterial blood gas value जो है वो consists करती है metabolic acidosis तो metabolic acidosis कौन सी condition consists करती है the answer is by carmose state universal so यहां पे bicarbonate that is buffer waste level always below the normal level in metabolic acidosis metabolic acidosis के normal level से हमें से कम होता है which is bicarbonate so next the arterial blood gas, arterial blood gas होता है analysis report arterial blood gas analysis report arterial blood gas analysis report जो सो करती है that a decrease bicarbonate अगर bicarbonate का level अगर कम है and pH value वो डिनोट क्या करता है pH value हो डिनोट क्या करता है तो metabolic acidosis अगर क्या है अगर जो arterial blood gas की एक report है उसमें जो क्या करता है decrease bicarbonate level bicarbonate level जो है decrease है अगर कितना हम रोग ने देखा था 20 to 27 देखा था तो अगर जो है bicarbonate का level जो होता है bicarbonate level अगर एक report में ABG report में जो है decrease bicarbonate level तो वो pH value डिनोट क्या करता है तो pH value डिनोट करता है respiratory alcoholosis respiratory alcoholosis अगर जो है यह जो है starvation diabetic ketoacidosis answer correct is metabolic acidosis तो यहाँ पर हम देखेंगे important content about this question this question so cause of metabolic acidosis metabolic acidosis का के जो cause रहते है metabolic acidosis के कारण क्या रहते है starvation रहता है starvation यहाँ पर आपको यह याद रखने है is starvation and insufficient starvation or insufficient carbohydrate metabolism diabetic ketoacidosis diabetic ketoacidosis and a sock diabetic ketoacidosis and sock severe diarrhea severe diarrhea and excessive use of acetylcyclic acid and kidney failure high fat diet and malnutrition these all the causes of metabolic acidosis metabolic acidosis के कारण कारण से cause है starvation है insufficient carbohydrate metabolism है diabetic ketoacidosis है sock है severe diarrhea excessive use of acetylcyclic acid and kidney failure है high fat diet and malnutrition है तो यह सब cause रहते है metabolic acidosis के pancreatic pancreatic and intestinal secretion are normally alkaline pancreatic and intestinal secretion which is alkaline contain high amount of bicarbonate excessive loss of waste leads to acidosis तो इसकी बज़े से अगर ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा लौस हो जाता है तो इसकी वसे acidosis होता है pancreatic and intestinal secretion normally alkaline pancreatic and intestinal secretion normally alkaline contain high amount of bicarbonate this is why excessive loss of waste leads to acidosis so next question here you can see which arterial blood which arterial blood gas would the nurse expect in client diagnosed with diabetic ketoacidosis which arterial blood gas which arterial blood gas would the nurse expect in the client diagnosed with diabetic acidosis यानि कि इनमें यह जो four terms आपको दिये गए है four statement दिये गए है इनमें यह पूच्छा है कि कौन सा statement जो है यानि कि कौन से statement की जो values है वो क्या indicate करती है diabetic ketoacidosis को diagnose करने के लिए indicate करती है तो यहां पर हमारा राइगा अगर pH 7.30 है partial carbon dioxide pH 30 है 7.30 है pH और partial oxygen 90 है और pH जो रहता है pH 7.30 partial oxygen 90 है and partial carbon dioxide 30 है इनमें से कौन से value जो है इंडिकेट करती है तो अगर pH 7.30 है metabolic alkalosis यानि कि पहले हम लोगोंने metabolic acidosis देखा था 7.47 है और carbon dioxide 40 है carbon dioxide 40 है bicarbonate 36 है partial oxygen 78 है तो यह इंडिकेट करता है metabolic alkalosis को तो यहां पर आप देखेंगे इंक्रीस देखेंगे इंक्रीस देखेंगे अगर ब्लड का pH 7.45 से अगर जादा हो गया है ब्लड का pH जो है more than 7.45 से जाता हो गया है इंक्रीस देखेंगे और ब्लड का लेबल भी इंक्रीस हो गया है ब्लड प्लाज्मा more than 27 millieq per liter इंक्रीस देखेंगे bicarbonate 36 है metabolic alkalosis ब्लड का लिए अक्सस तो यह तो इस क्रेशन के according किया रहेगा metabolic alkalosis चैसी क्डीशन रहेंगे तो यहां पर next question a nurse is caring for a patient nurse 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 patient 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 nurse nurse और रहे है कर रहे हाएए पासेंट रोडय थ्रय भाहरें बार एक लृट्ट और हि लृटनेंटर डार नर्स दैनुर। नाइज रख में कायगार्ण ठेवस्ट इस नहीं समय जो जो wielड बेश्न की अवे भाएब कि ँठैस पर यह अगह तो परमेटिंग को और चिरहें इसेश बिसमीन हो यह किर एक इन प्लांत हैं फिर और 10 कल्ड वह्त उन वहरे हैं वहरे हैं और 10 वामेटिंग आहिती साल हएं पारपीक्ट्रे शॉसमें कौली तुर्स करता है एलकॉलोसफ न को एल टो ना यहां पर दीखने के परसिस्टेंड प्रोलंग करके सबस्टेंग वसके सबस्क्राइब कर शत्र Kollege कौनाओ और अक्सक्षिप भॉमिटिंग अगर हो रही करले हैं,, तो क्या दो पूंत है में इसपोड़ाट में टिर में इसकोंब अस्थिक अधरे लापिए नार्वाट से लॉप इसका टिरून ₹ इसे लेफंध प्राकिया में होले इसको खशा घाए हैं réflex Yoga जाता है.. कम हो जाते हैं इसकी वजह से मेटावलिक एलकुलोसिस हो जाता है तो हुआ यहां पर दिख पा रहे हैं कि मेटावलिक एलकुलोसिस होता है इसमें यह ऐसीनिक आइंस होते हैं ऐंसी कोजाता है जर्म बाइकर्वनेट इंक्रीज हो जाता है सिद्यम में इंक्रीस क्लैस्ट में और जो असटेटीक आइन्स होते हैं वह कम हो जाते हैं तो इसलिए प्लोश से है Metabolic Alkosis condition जो है इसमें हिंडिकेट रहती है नेक्स आप कुस्टन देखेंगे हैं नेक्स पेस्टन हीरो कन सी बिच ऑफ देवाइं क्लीनिकल फाइंडिंग जो है है एक्सपेक्टेट में घार्म इसलिपकेट एक हुछ ऑफ इसलिप्स होने के बज़े से इनलब्स कोषट गया क्लीनिकल इसलिपकेट सेटिक तो इंक्रीश सीर्म बाय कारपिडय के लबल जह वाड़ता है तो वह कौन सी कंडिशन मनी जाती है तो वह कंडिशन मनी जाती है तो वह पर देखेंगे पैसेंट इस गैस्ट्रो इंट्रो लाइजी वार्ड अगर पैसेंट जो है कहां है इस गैस्ट्रो इंटरोलोजी वार्ड में है इस एन नाजोगास्ट्रिक तूब और उसके जो है नाजोगास्ट्रिक टूब है विद कंडिशन लोग पैसर सक्षन उसको जो है क्लाइंट को अर्टियर ब्लड गैस पिए जो है सब्सक्राइब कावन लाइक साइड जो है 33 और पार्चिल ऑक्सिजन 95 और ऑक्सिजन और कावन डाया जो पाइकारवनेट लेवल जो है 19 और बिच मेडिकेशन बुर्दन नर्स प्रपेर टो अड्मिस्टर बेस बेस बाइस ब यहां पर नेक्स्ट्रेशन आप देखेंगे इन एबीजी रिपोर्ट एबीजी रिपोर्ट में पी एच अगर 7.3 है पार्चिल करवन डैकसाइड सेवंटी है पार्चिल ऑक्सिजन 80 है और बाइकारवनेट 24 है तो पर रिप्रेजेंट क्या करता है तो रिप्रेजेंट करत प्रेक्ट ऑप संडर पी एच 7.3 करवन डैकसाइड 50 mmHg नेक्स्ट केसे नॉर्मल रेंज और पार्चिल करवन डैकसी अवीजी एंशेंपल तो एवीजी सेंपल मोस्ट इंपोर्ट थेंगे आप आपको बता दें कि जो जितनी भी बैलूज है नॉर्मल बैलूज जो होती ह जाएड जितनी भी सीरम लेवल जितनी भी वैलूज है वो आपको लर्न कर लेनी है जिससे क्या रहेगा आपके इसली क्वेश्टन्स जो है सौल्व हो जाएंगे यह क्वेश्टन्स जो है इसलिए थोड़ा सा लग रहा है क्योंकि यहां पर जो क्वेश्टन्स हैं वो अग किसी भी की बैलू जो है अगर आपको पता है तो यह question एजली आप solve कर पाएंगे तो first of all क्या कर लेना है first of all जितनी भी बैलू है partial carbon dioxide, partial oxygen, bicarbonate, oxygen की बैलू और जो भी है वो हम लोग को याद कर लेनी है then यह question solve करने है तो normal range bicarbonate in the abg sample abg sample में जो partial carbon dioxide की normal range क्या है तो partial carbon dioxide abg में क्या रहती है 35 to 45 mmHg, normal range यह किसकी है normal range of partial carbon dioxide in abg sample abg sample में यह partial carbon dioxide जो partial carbon dioxide है उसकी abg sample में जो है partial carbon dioxide की normal range कितनी है 35 to 45 mm lg and next यहाँ पर देखेंगे in case of respiratory acidosis respiratory acidosis के case में there is increased level of respiratory acidosis में किसका level जो है increased होता है carbon dioxide का next यहाँ पर question आप देखेंगे which leverage result should alert the nurse to perform further assessment on the person admitted with respiratory distress तो यहाँ पर इसमें correct option रहेगा आपका partial carbon dioxide जो है partial carbon dioxide less than 50 mm hg next question which of the following condition would a nurse recognize as contributing to the development of respiratory acidosis तो correct option आपका emphysema correct option आपका emphysema next question here you can see which of the following statement about acid waste balance is incorrect acid waste balance के वहाँ याँ पर कौन सा statement जो है कौन सा statement जो है incorrect है for the acid waste balance तो कौन सा incorrect है acid waste balance के लिए और तो इसमें correct option आपका emphysema करता है एस पैसा रोस को लाऊस अफ गैस्टरिक जूस को करता है मेटावॉलिका अलकलोसिस को एांपर ये चीज़ां आपको याद रख लेनी है आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपार्टन रहेंगे एक्जाम के पॉइंट आफ व्यू से नहीं तो आपको वीडियो अगर हर रहा ह। थे लाएंगे श्यादा इंप शेर और शेंगे चानल और यू स्वाटियुत है